तो यह आईफोन 15 प्रो मैक्स जिसका कैमरा टेस्टिंग हम अलड़ी कर चुके है इस चैनल पे बढ़ आज की वीडियो में कुछ काफी यूनीक लेगा हूँ और वो है कि मैं आईफोन 15 प्रो मैक्स के कैमरा को एक ऐसे फोन के साथ कंपेर करने वाला हूँ जो सिरफ 20 से 22,000 का आता है अल्मोस्ट आठ गुना कॉस्ट पे आईफोन आता है इस फोन के तो यह देखना इंट्रेस्टिंग होगा कि बजट फोन के कैमरा में और टॉप अफ द लाइन जो एक से दो लाग के कैमरा फोन हा रहे है उनमें फरक क्या है फोटोस और वीडियो में तो आगे कौन सा यह था कौन सा भी था तो अगर आपने सही गैस करा यह था मोटो एच फॉटी नियो जो बीस अदार का फोन है अगर आपने भी गैस करा तो आईफोन 15 प्रो मैक्स था अब हो सकते काई लोगों को एक आउट्पूट अच्छा लगे किसी को बी का वीडियो में आगे आइफोन में प्रोटी नियो में 50 मेगा पिक्सल तो यहां कुछ साइड बेस साइड में आपको फोटोस दिखाता हूं अब सबसे पहला डिफरेंस जो आप नोटिस करोगे वह कलर्स का अब यहां पर कहीं लोगों को शायद मोटो का आउट्पूट अच्छा लगे कहीं लो अच्छा हो ताकि most of the लोग जो फोन लेते हैं वो सीधा फोटो क्लिक करके सोचल मीडिया पे अपलोड करना चाहते हैं आइफोन का जो आउट्पूट है वो थोड़ा सा ऐसे रहते हैं कि आपको एडिटिंग में कलर्स एन्हांस करने पड़ते हैं यहां फिर काफी नाचु आइफोन में क्या है कि कॉंट्रास थोड़ा हाई साइट पे है तो जो शैडो एडिया है वो थोड़ एसे डाक रिकॉर्ड हो रहे है तो यह मैंने देखा है 15 प्रो मैक्स में तो थोड़ एसा कॉंट्रास्ट हाई कर दिया इस साल तो अगेन आपको कौन सा आउट्पूट लग रहा है आप कमेंट करके बताना बट मुझे कहीं न कहीं इस सिचुएशन में यह जो बी से जार का फोन है इसका ऊट्पूट थोड़ा बेटर लग रहा है आईफोन जो कॉंट्रास रेवल है स्पेशली जो शैडो एडिया है महां उतना डीडेल नहीं दे रहा है आप एडिटिंग में ले जाके आईफोन की फोटोस को एडिट कर सकते हो बट स्ट्रेट आउट आउट ऑफ कैमरा कहीं न कहीं मुझे मोटो का आउटपूट बेटर लग रहा है और यहां पर मैं एक चीज मोटो एच फॉट्टी नियो के बारे में बोलना चाहूंगा और यह व आईफोन स्काई टोन को काफी अच्छे से कैप्चर करता है वो हमेशा से करते आया है इस बजट के फोन में क्या होता है स्काई नॉर्मली थोड़ा में चले जाता है कलर टोन से इधर अधर हो जातने स्पेशली हाइलाइट एरिया में तो यह एक मेजर डिफरेंस है जहां पे आपको जब आप इतना पैसा पे करते हो डिफरेंस देखने को मिलता है उसके बाद HDR परफॉर्मेंस अब यहां पर आमने बाकलाइट सेच्वेशन में कुछ फोटोस ली जहां सन पीछे था वो भी फोटोस ली है अगीं सप्राइजिंग ली आईफोन इन दब शैडू म कैमरा ज्यादा बेटर है अब यहां पर मैं एक चीज मेंशन करने चाहूंगा जहां पर आइफोन इतना महेंगा होते हुए भी सबसे पीछे है वह मिनिममम फोकस डिस्टेंस आइफोन का मिनिममम फोकस डिस्टेंस बहुत खराब है आप यहां दो फोटोस देखना अगर आ इसी बड़िया फोकस करके आपको ऐसी बड़िया फोटो दे पा रहा है बट यहां पर क्वेस्टेंस आता है कि आप आइफोन के लिए इतना आट हुना जादा क्यूं पे कर रहे हो एक डेड़ लाग से दो लाग रुपे क्यूं आप इस कैमरा फोन में इंवेस्ट करते हू उसके मैं कुछी रीजन आपको पताता हूँ फोटोग्रीफी के इसाब से सबसे पहला पॉइंट है जब आप फोटो को जूम इन करते हो ना तब आपको डीटेल में डिफरेंस देखेगा अब जब आप स्टैंडर फोटो देख रहे हो आपको शायद दोनों में से कोई एक अगर मैं 20-30,000 की फोन की बात करूं वहां पे वो चीज उतना अच्छा नहीं होता तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट डिफरेंस है कलर साइंस का तो आइफोन का जैसे आपने देखा नाचुरल कलर्स रहते हैं आपको जैसा दिख रहा है वैसे ही रिकॉर्ड होते हैं अगर आ एंगल कैमरा बहुत एवरेज दिया जाता है अगर हम हाई लेवल कैमरा से बात करें तो आप आप लेडी देख सकते हो डीटेल कम है टेक्शर कम है डैनामिक रेंज उतना बढ़िया नहीं है तो यह कुछ डिफरेंस है आपको देखने को मिलते हैं इवन कलर्स जो है वो बेंड होती है में आइफोन उसको कंट्रोल बैटर करता है नेक्स अब हम बात करते हैं पोट्रेट मोट की तो देखो अगर आप पोट्रेट काफी जादा शूट करते हो ना मैं आप आपको कुछ सैंपल्स भी दिखाता हूं काफी क्लोस रिजल्ट आपको मिलेगा अब देखना शुरू होगा बालों के एज़ेज में यहां चश्मे के एज़ेज में जो डिटेक्शन है वो क्योंकि देखो पोट्रेट मोट क्या है मोसली सॉफ्ट्वेर बेंड करता है तो जब आप इतना हाई प्राइस पे करते हो आइफोन के ले तो महां सॉफ्ट्वेर सुप्राइसिंगली अगर आप बाकलाइट सिच्वेशन में फोटोस देखोंगे ना सन पीछे था मुझे परसनली ऐसा लगा कि मोट्वेज फॉर्टी नियों का आउटपुट ज्यादा बेटर है वो ज्यादा वाइब्रेंट कलर्स दे रहा है अच्छी डीटेल निकाल र अच्छाए करेगा कि जो नाच्रुल स्किन टोन है उसको रिकॉर्ड किया जाए उसके बाद हमने हाई मेगापिक्सल में फोटोस ली मोटो एच 40 में 50 मेगापिक्सल आईपोन में 48 यहां पे अगर आप जूम करके भी देखोंगे तो देखो डीटेल क्लैरिटी दोनों में जादा फरक नहीं है विकॉज यह रेजिलूशन है तो जितना हाई मेगापिक्सल काउंट होगा उतनी बैटर डीटेल होंगी तो दोनों एकदम नेक टूनेक है मेजर डिफरेंस जो है वह प्रोसेसिंग में तो आईपोन हाई मेगापिक्सल मोड में प्रोसेसिंग जादा बैटर करता है जादा बैटर डिनामी करेंज देगा हाईलाइट कंट्रोल अच्छा करेंगा अलोवर जो लुक एन फील है फोटो का वह आपको आईफोन से बैटर मिलेगी तो लास्ट में हमने फोटो में लो लाइट का एक कंपेरिजन किया है अब यहां पर देखो क्लियर अच्छा है तो अगर आप ऐसी सिच्वेशन में लो लाइट फोटो ले रहे हो जाए हाईलाइट भी है शाड़ो भी है तो यहां पर डिफरेंस दिखना शुरू होता है जब आप जाधा पैसा पे करते हो जो प्रोसेसिंग है वहां पर थोड़ा सा डिफरेंस आता है और प यहां पर साथ देख रहे हो गोगे फोर के वीडियो का अपरिजन है जहां मैं आइपोन 15 फ्लो माक्स को मोटो एस फॉर्टी नियू से अपर कर रहा हूं जो अल्मोस्ट आट गोना ज्यादा है आप प्राइस में अब पहला दिफरेंस देखना है वहां कि ओवराल एक्सपो बेटर निकाल पा रहा है डैनामिक वीजोनों का कैसा है जब बैक लाइट सिच्वेशन रहता है और साइड लाइटिंग में भी यूल गेट फैर आइडिया और मैं साउंड भीने साइड बे साइड स्विच करता रहा हूंगा आपको एक आडियो का भी आडिया लग जाए क कितना फरक है दोनों के फोन के आडियो में अगर आप व्लॉगिंग या यूट्यो वीडियो के लिए फोन लेने का डिसाइड कर ले हो तो अभी दोनों में अल्ट्रा वाइट अंगल में स्विच कर लिया है तो एक बढ़िया चीज मुझे क्या लगी देखो इस रेंज में अगर आप इस तरीके से यूट्यूब वीडियो के लिए या वीडियो के लिए स्पेशली एक फोन देखना चाहरे हो यहां तो यह एक सिनमाटिक मोड का कंपैरिजन है जो दोनों फोन में मिलता है तो यह मुझे परसनली भी देखना था कि अगर चश्मे का इस डिटेक्श कर रहा है यहां पर अब देखो एक फोन है बीशिक के साथार का एक है डेड़ लाग का वन लाग 60,000 का फोन तो क्या सिनमाटिक मोड में इतना फरक है रिजिलूशन का फरक हो सकता है बट अदरवाइस जो क्वालिटी है वो एक ने चीज है देखने वाली एक बार बाक आप्शन होगा बट अनफॉर्चरेटी नहीं है फिर फीन प्लो मैक्स में 20,000 के फोन में भी ट्लो एक्स मिल जाता है तो फिक सैंपल देखते हैं अच्छी आउपल कैसा है ओके तो अब ही यह है फ्रंट कामरा का साइड बे साइड कंपैरिजन सन मेरे एकदम सामने आप देख सकते हो दूब कितनी आ रही है तो सबसे पहले मुझे यह देखना है परसनली कि स्किन टोन में कितना डिफरेंस है बिकाज आईफोन का पिछले साल तक यह था कि ऐसे ब्राइट लाइट में फेस को थोड़ा जादा वाम करता था थोड़ा ओवर एक्सपोज करता था कि फ्रंट कामरा जादा बेटर होना चाहिए तो यहां पर एक आईड़ा लगेगा कि 20 अदार के फोन और उससे आट गोना जादा कॉस पे जब फोन आता है तो फरक है फ्रंट में है नहीं एक चीज़ अच्छी है कि मैं यूज़ कर रहा हूँ मोडवा है इसमें 4K है तो इ इतने प्राइस डिफरेंस में जहां एक 1.5 लाग का फोन है और एक 20-21,000 का फोन है तो वीडियो में क्या डिफरेंस आता है स्पेशली अगर कलर्स और डैनामिक रिंज देगे जैसे अब भी यहां मुझे लग रहा है कि यह एलिफेंट पे यहां पे जो यह लाइट पड़ और इंज यलोज भी है तो वो एक बैटर आइडिया देगा और स्पेशली मुझे यह देखना है कि हाइलाइट केंट्रोल कैसा हो रहा है दोनों फोन्स में साइड बाइ साइड अगर मैं ऊपर की तरफ लेके जाता हूं बापिस नीचे लेके आता हूं यह फिर आइडिया सिमिलर फ्रेम में अगर मैं अल्टरा वाइड में वीडियो शूट करता हूं अभी मैं चल रहा हूं बाइड़ेवे तो स्टेबलाइजिशन का भी आइडिया लग जाएगा बट मेजली मुझे देखना है कि डीटेलिंग अल्टरा वाइड में कैसी है और कितना फरक है जब अब हम बात कहते है वीडियो की और वीडियो दिपाट्मेंट में में सुरूत है जहां पर आइफोन बहाइड वि डियू के जब बात करते है वीडियो का इसी लेए कि देखते है तो अगर आपको, आउट-बॉक्षा लगे शायध आइफोन का आइछा लगे डिफिरेंस की है highlight control obviously जो iPhone है वो highlights को better control करता है और iPhone का जो सबसे like super power रहे वीडियो में exposure control जब फ्रेम चेंज होता है जब lighting change होती iPhone का exposure ऐसे ही change होता है आपको notice ही नहीं होगा exposure fluctuation जिसको हम बोलते हैं जो budget phones में easily आपको देखने को मिल जाता है depth of field जादा मिलेगा अगर आप background में देखोगे वीडियो में blur effect आईफोन की वीडियो में जादा है जो naturally आपको मिलता है ultra wide angle में अगर मैं जाओं तो iPhone obviously better है because ultra wide angle हमें पता है budget phones में उतने बड़िया नहीं आते तो detail texture information थोड़ा साथ बेटर देखने को मिलता है बट में यह चीज बोलना चाहूंगा जो 20,000 के फोन स्वेशली यह वाला जो फोन है look and feel वीडियो में अच्छी है और 4K में आप record कर सकते हो back camera से even front camera से भी आप कर सकते हो तो वह एक चीज है उसके इलावा contrast थोड़ी सी हमें budget phones में मिलती है shadow area थोड़े डाक हो जाते हैं contrast लोग मिलती है जो देखने में उतना बड़ी है लगता जो हम आईफोन से compare करते हैं लास्टली हमने 2X में भी वीडियो से रिकॉर्ड करी तो आईफोन थोड़ा बेटर है बट अगें budget phones में भी आजकल काफी phones में 2X में जाके वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो अगर मैं front camera के बात करूं selfie वीडियो की तो यहां पर शायद मेरे लिए तो शौकिंग था सप्राइजिंग था आपके लिए मुझे नहीं पता अगर मुझे वीडियो बनानी हो तो खाहिना करते हैं लो लाइट परफॉर्मिंस की अगी नहीं पर में बोलना चाहूंगा इस mid-range budget में भी phones काफी काफी अच्छा हो गया स्पेशली इस फोन में अगर आप देखोगे मोटो नौइस कंट्रूल काफी अच्छा कर रहा है तो साइब बैस अगर आप देखो इतना मेजर डिफरेंस नहीं है सिरफ एक मेजर डिफरेंस देखने का मिलेगा वह है हाईलाइट कंट्रोल का जहां पर जो बोड़ लगे हुँ है ब्रैंट्स के वहाँ पर जो इन्फोर्मेशन है जो डीटेल है वो बजट फोन में ओवर एक्सपोस हो जाती है आईफोन उसको अच्छे से रिकावर कर पाता है अगर आप एक नॉमल यूजर की तरह एक फोन में वीडियो देख रहा हो इतना है 15 pro max में कई features हैं जो आप यूजर कर सकते हो that is another thing लॉग वीडियो और वो चीज़ है प्योरली यहाँ पर पर्फॉर्मेंस पर बात करना चाहता था रादर देन गॉइंट टेक्निक हैलिटीज आपकी क्या व्यूजर कॉम्पेडिशन तो नहीं है दोनों फोन्स अपनी कर दो कर दो कर दो कर दो